हेलो दोस्तों, मैं हूं Vaibhav Sharma और आज के करंट अफेयर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करने से पहले थोड़ा समझ लेते हैं। यहाँ पे ये हमारा Pre Challenge Series चल रही है जिसमें पांच क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं ज्योग्राफी बेस्ड, जो करंट बेस्ड होते हैं और जो भी आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये यूपी विशेष है जहाँ पे हम यूपी की जो भी यहाँ पे जीके है उसको कवर करते हैं, ठीक है। तो इन दोनों को आप लेक्चर्स को देख लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन से। तो आज का क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा गया है सेंट्रल रेलवे ने रिसेंटली एक इनॉग्रेट किया है first ever floating solar plant को, जिसकी कैपेसिटी है टेन मेगा पावर, ठीक है। और ये कहाँ पे किया, इंडिया की कौन सी लेक पे किया गया है ये पूछा गया है, ठीक है। तो चलिए लोनार लेक पे किया गया, पेरियार लेक पे किया गया, बेन्ना लेक पे किया गया या इगतपुरी लेक पे किया गया। चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, देखते हैं इसका आंसर क्या है। तो जो सेंट्रल रेलवे ने अभी इंडिया का पहला फ्लोटिंग सोलर प्लांट जो उन्होंने इनॉग्रेट किया है, जिसकी कैपेसिटी टेन में मेगा पावर वाट की है, तो ये कहाँ पे किया है, ये इगतपुरी लेक में किया है, जो कि वेस्टर्न घाट में देखने को मिलेगी। और वेस्टर्न घाट में भी कहाँ पे देखने को मिलती है, ये आपको नासिक डिस्ट्रिक्ट, महाराष्ट्र का जो नासिक डिस्ट्रिक्ट है वहां पे देखने को मिलेगी, यहाँ कहीं पे, ठीक है, ये देखने को मिलती है। आज का इस इनिशिएटिव का जो सेंट्रल रेलवे द्वारा ये इनिशिएटिव चलाया गया है, इसका मेन पर्पस क्या है, इसका मेन पर्पस है अचीव करना जीरो कार्बन एमिशन को दो हज़ार तीस तक। तो ये चीज़ याद रखना, एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये दोनों चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। एक तो इसकी लोकेशन और ऊपर से इसका, इसका जो एम क्या है, ये सारी चीज़ें। देखो आगे का भी इनका प्लान है कि से, सेवन मेगा पावर वाट का मोर ईयर आगे और इंस्टॉल करेंगे ये, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी ट्रांजिशन के लिए, ठीक है। तो इसका आंसर, और इगतपुरी के बारे में हमने देख ही लिया। यहाँ पे सेंट्रल रेलवे कैटर्स के बारे में बात करें तो ये आपको देखो साउदर्न मध्य प्रदेश में यहाँ पे देखने को मिलेगा। अप्रॉक्स पूरा ही महाराष्ट्र आपको सेंट्रल रेलवे जोन में देखने को मिलेगा। फिर आपको नॉर्थ ईस्ट कर्नाटका, ये तीन स्टेट आपको सेंट्रल जो रेलवे जोन है उसमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, इगतपुरी लेक आपको वेस्टर्न घाट नासिक डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगी। लोनार लेक ये कहाँ है, ये भी महाराष्ट्र में है, ठीक है। ये एक एस्ट्रॉइड से बनी थी, एक एस्ट्रॉइड गिरा था अर्थ पे, उसकी वजह से ये बनी थी, एक सलाइन लेक है। पेरियार लेक ये आपको केरला में दिखेगी, केरला में, ठीक है। तो चलिए आंसर हमारा क्या हुआ, इगतपुरी लेक हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, रिसेंटली अपॉइंट किए गए हैं thirty fifth foreign secretary of India. तो किसको किया गया है फॉरेन सेक्रेटरी ऑफ इंडिया, जो थर्टी फिफ्थ नंबर के हैं? अमित कांत हैं, विक्रम मिस्री हैं, रुचिरा कंबोज हैं, अजय बिसारिया हैं। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। तो हाल ही में थर्टी फिफ्थ जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं अपॉइंट किए गए इंडिया के, कौन, विक्रम मिस्री को। और इससे पहले ये चाइना के, चाइना में इंडिया के एम्बेसडर रह चुके हैं two thousand nineteen to two thousand twenty one period में, जब गलवान वैली क्लैश हुआ था उस टाइम ये इंडिया के एम्बेसडर थे एज ए मतलब चाइना में, ठीक है। तो फॉरेन सेक्रेटरी क्या करता है, फॉरेन सेक्रेटरी ये हैंडल करता है जितने भी फॉरेन रिलेशंस हैं इंडिया के, ठीक है, उन सब चीज़ों को ये क्या करता है, ये हैंडल करता है इंटरनेशनल लेवल पे। तो इससे विक्रम मिस्री से पहले कौन थे, तो विनय मोहन क्वात्रा, ये कौन थे, थर्टी फोर नंबर के ये फॉरेन सेक्रेटरी थे। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ पे कभी कभार पूछ लेते हैं किसको सक्सीड करके आए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाता है, विक्रम मिस्री हमारे फॉरेन सेक्रेटरी थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ministry has recently developed on e Sankhyaki portal. तो ई सांख्यिकी पोर्टल इनमें से किस मिनिस्ट्री ने डेवलप की है? तो चार मिनिस्ट्री दिए हैं, ministry of science and technology, ministry of finance and ministry of statistic and programme implementation and ministry of defence. तो ये हिंदी में लिखी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं ई सांख्यिकी पोर्टल किसके द्वारा किया गया और इसका मेन पर्पस क्या है इस पोर्टल का। तो गवर्नमेंट ऑफ India की एक मिनिस्ट्री है, ministry of statistic and the programme implementation, जिसके द्वारा ये पोर्टल को लॉन्च किया गया ई सांख्यिकी पोर्टल। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, मिनिस्ट्री पूछ लेते हैं किससे रिलेटेड है और इसका पर्पस, दो चीजें याद रखो। तो ये क्या प्रोवाइड कराएगा, ये रियल टाइम डाटा प्रोवाइड कराएगी आपको, जैसे जो भी आपके पॉलिसी मेकर्स होते हैं गवर्नमेंट में, ठीक है, या रिसर्चर्स होते हैं या प्लानर्स होते हैं, उनके लिए ये एक रियल टाइम डाटा, एक एक्चुअल डाटा प्रोवाइड कराएगा ई सांख्यिकी पोर्टल। वो लोग यहाँ से जो रिसर्चर हैं वो लोग यहाँ, या पॉलिसी मेकर्स हैं वो लोग यहाँ से अपना डाटा उठा सकते हैं, ठीक है। तो इसका एम ही ये है कि जो नेशनल अकाउंट स्टैटिस्टिक है या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, उसका जो मेन डाटा सेट है उस तक पहुँचने के लिए क्या करते हैं, ये एक डाटा मैनेजमेंट करते हैं, स्ट्रीमलाइन डाटा मैनेजमेंट और शेयरिंग करते हैं, जिससे उस डाटा सेट तक पहुँचा जा सके, ठीक है। तो ये कौन सी थी, ये ministry of statistic and the programme implementation, जिसे सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय कहते हैं। तो इस ई सांख्यिकी, इसको भी यही कहेंगे ई सांख्यिकी, ई सांख्यिकी पोर्टल, हिंदी में भी ई सांख्यिकी पोर्टल होगा, ठीक है, इसका नाम। तो चलिए चौथा क्वेश्चन है, पेंच टाइगर रिजर्व के बारे में पूछा गया, ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये न्यूज में क्यों था, अभी देखेंगे इसके। कर्नाटका में है, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र में है, असम में है और राजस्थान में। तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, देखते हैं पेंच टाइगर रिजर्व के बारे में, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हाल ही में क्या हुआ कि पेंच टाइगर रिजर्व में एक advanced artificial intelligence system launch किया गया है, वहां पे सेटअप किया गया है, जो क्या करेगा, जो जो फॉरेस्ट फायर होता है उसमें उसको डिटेक्ट करेगा, पहले से ही डिटेक्ट कर लेगा कि अगर जंगल में आग लगी है क्या है, उन सबको पहले से डिटेक्ट कर लेगा, जिससे फॉरेस्ट को बचाया जा सकता है, जिससे जो, ठीक है, वहाँ पे जो फ्लोरा एंड फॉनाज हैं, मतलब एनिमल हैं और प्लांट्स हैं, उनको बचाया जा सकता है। तो ये पहला जो एडवांस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम लगाया गया सबसे पहले ये पेंच टाइगर रिजर्व में ही लगाया गया। तो पेंच टाइगर रिजर्व की लोकेशन की बात करें तो ये जो सतपुड़ा हिल्स हैं, सतपुड़ा हिल्स के साउदर्न पार्ट में देखने को मिलेंगी, सिवनी और छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में, और इसका मैक्सिमम पार्ट आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा और कुछ परसेंट पार्ट इसका आपको महाराष्ट्र के नासिक में भी देखने को मिलता है। तो ये दोनों स्टेट में पाया जाता है, बट मैक्सिमम पार्ट इसका कहाँ पाया जाता है, एमपी में पाया जाता है, अप्रॉक्स 80%, और महाराष्ट्र में इसका अप्रॉक्स और ट्वेंटी परसेंट पार्ट इसका महाराष्ट्र में पाया जाता है, ठीक है। तो इसका नाम पेंच क्यों पड़ा? पेंच इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ से इस टाइगर रिजर्व से रिवर पास होती है जिसका नाम है पेंच रिवर, ठीक है। इसी रिवर की वजह से इसका नाम क्या पड़ा? इसका नाम पेंच टाइगर रिजर्व पड़ा, ठीक है। अब पेंच टाइगर रिजर्व की बात कर लें तो ये जो टाइगर रिजर्व है ये आपको एक रियल स्टोरी, एक मूवीज आई थी, real story based area based थी, जो उसमें एरिया दिखाया गया जंगल बुक, तो जंगल बुक में जो एरिया दिखाया गया वो पेंच टाइगर रिजर्व का रियल एरिया था, ठीक है। यहाँ पे आपको फ्लोराज जो आपके प्लांटेशंस मतलब क्या क्या मिले यहाँ पे आपको फ्लोरा जो एनी टीक है, साग है, महुआ है, वेरियस ग्रासेस श्रब्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे पेंच टाइगर रिजर्व में। तो ये देखिए ये पेंच टाइगर रिजर्व है, साउदर्न पार्ट में है, ठीक है, सतपुड़ा हिल्स के, और थोड़ा सा इसमें महाराष्ट्र का नासिक डिस्ट्रिक्ट भी कवर हो जाता है। चलिए तो आंसर हमारा क्या होगा? आंसर हमारा बी ऑप्शन होगा, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र। चलिए अब हम बात करते हैं हाल ही में क्या हुआ, बोर्नियो एलिफेंट है न्यूज में था और उसको क्या हुआ, एक आईयूसीएन स्टेटस प्रोवाइड कराया गया। तो इनमें से कौन सा आईयूसीएन स्टेटस उसको प्रोवाइड कराया गया? Vulnerable, endangered, near threatened and least concern. तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को अटेंड कीजिए, देखते हैं यहाँ पे इसको कौन सा आईयूसीएन स्टेटस प्रोवाइड कराया गया और बोर्नियो जो एलिफेंट है वो कहाँ लोकेटेड है, कहाँ पाया जाता है। तो देखिए रिसेंटली बोर्नियो एलिफेंट को यहाँ पे क्लासीफाई किया गया आईयूसीएन रेड लिस्ट की इंडेंजर्ड कैटेगरी में, ठीक है। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। अब बोर्नियो जो बोर्नियो एलिफेंट है ये सबसे लार्ज मैमल है बोर्नियो आइलैंड पे। अभी हम देखेंगे बोर्नियो आइलैंड कहाँ पे है, लेकिन ये स्मॉलेस्ट एशियन एलिफेंट की सब स्पीसीज है, ठीक है। तो तीन टाइप के एलिफेंट पाए जाते हैं वर्ल्ड में, African savanna, African forest and Asian elephant. तो एशियन एलिफेंट की सबसे छोटी स्मॉलेस्ट सब स्पीसीज ये है, ठीक है। तो एशियन एलिफेंट भी तीन कैटेगराइज, तीन पार्ट्स में कैटेगराइज है, तो अभी देखेंगे उसको, ठीक है। तो जेनेटिकली ये <laughs> इवॉल्व हुए थे थ्री लाख ईयर एगो बोला जाता है ऐसा। और ये क्या फीड करते हैं, ये खाते क्या हैं, ये रूट्स खाते हैं, ये मतलब एक तरह से हर्बीवोर्स होते हैं, वेजिटेरियन होते हैं, ठीक है। ग्रासेस खाते हैं, लीव्स खाते हैं, क्रॉप्स, यही सारी चीजें ये खाते हैं, ठीक है। अब बोर्नियो एलिफेंट की बात करें तो ये अभी हमने देख लिया, ये सब स्पीसीज है ऑफ एलियन एशियन एलिफेंट का, और इनका जो साइंटिफिक नेम है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखो, एलिफस मैक्सिमस इनका साइंटिफिक जो नेम है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये नेटिव कहाँ पे हैं, ये आपको बोर्नियो आइलैंड पे मिलेंगे, ठीक है। और ज़्यादातर आपको मलेशिया, सबाह, इंडोनेशिया, कलिम कलिमंटन यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इनके स्कल साइज बहुत यूनिक होता है, ये आप इमेज में देख रहे होगे, ठीक है। अब only about thousand something Borneo elephants बचे हुए हैं, ठीक है, पहले बहुत ज़्यादा है। और इनको मेन थ्रेट क्या है, इनको मेन खतरा है ह्यूमन एलिफेंट जो कॉन्फ्लिक्ट होती है, पोचिंग, इनका अवैध शिकार हो रहा है, इनके जो ये टीथ होते हैं ना, इनके लिए इससे बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, ठीक है। इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है फोर डिकेट्स में, लगभग चालीस साल में इनका सिक्सटी परसेंट हैबिटेट लॉस हो चुका है। क्यों? ह्यूमन द्वारा, क्योंकि ह्यूमन क्या कर रहे हैं वहाँ पे, पाम इंडस्ट्री बना रहे हैं, पाम ऑयल की जो इंडस्ट्री है, ठीक है, वो बना रहे हैं। इसकी वजह से क्या है, इनका सिक्सटी परसेंट हैबिटेट लॉस हो चुका है। इसीलिए ये न्यूज़ में भी थे और ये इनको आईयूसीएन द्वारा स्टेटस दिया गया इंडेंजर्ड का, ठीक है। तो ये है बोर्नियो, ये हमारा प्यारा भारत। देखो इंडिया को पूरा नहीं बनाते हैं, ये हमेशा कटा हुआ देते हैं, ठीक है। अब प्यारे भारत से हम चलेंगे किधर, साउथ ईस्ट की तरफ। तो हमें एक पैसिफिक ओशियन में, ये पैसिफिक ओशियन है, प्रशांत महासागर है, और पैसिफिक ओशियन में एक आइलैंड मिलेगा जो कि एशिया का लार्जेस्ट आइलैंड है, एशियाज लार्जेस्ट आइलैंड, एशिया का सबसे बड़ा आइलैंड है, जिसपे आपको तीन कंट्री दिखेंगी। एक तो आपको नीचे जो पीला वाला पार्ट है ये आपको इंडोनेशिया दिखेगा, ऊपर ग्रीन वाला पार्ट मलेशिया दिखेगा, ब्रुनेई। तीन कंट्री आपको देखने को मिलेंगी इस आइलैंड पे, and it is the largest island of the Asia, ठीक है, बोर्नियो आइलैंड। यहीं पे आपका जो बोर्नियो एलिफेंट है पाया जाता है। चलिए अब एलिफेंट के बारे में जाने तो एलिफेंट क्या है, ये अर्थ का सबसे बड़ा लैंड मैमल है, मतलब लैंड पे पाया जाने वाला सबसे बड़ा मैमल है। मैमल किन्हें कहते हैं? जो बच्चे पैदा करते हैं उन्हें मैमल कहते हैं, जो अंडे देते हैं उन्हें मैमल नहीं कहते हैं, ठीक है। तो एलिफेंट सबसे लार्जेस्ट लिविंग लैंड मैमल है ऑन अर्थ पे, ठीक है, हमने देख लिया इस चीज को। और इसके बाद ये हर्बीवोरस होते हैं, ये घास फूस खाते हैं, ये मतलब मांस वास नहीं खाते हैं। और इनकी तीन डिफरेंट स्पीसीज देखने को मिलेंगी आपको, अभी बात करेंगे इनके बारे में। और देखो आज से कहा जाता है वन हंड्रेड ईयर एगो पहले कम से कम ten million African elephants Africa continent पे पाए जाते थे। अब 2016 में एक सर्वे के द्वारा पता लगा है कि अब इनकी जो नंबर्स हैं वो रिड्यूस होके फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड बचा है। तो देखो कितना इनका हैबिटेट लॉस या इनका कितना ज़्यादा इनकी पोचिंग, ये सारी चीज़ें हुई हैं, ठीक है। इनकी वन हंड्रेड ईयर एगो पहले इनकी संख्या इतनी थी, अब इतनी हो गई है, काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए हुए हैं। अब इनकी तीन स्पीसीज देखने को मिलेगी, एक African savanna elephant, African forest elephant, Asian elephant. अब इनके ये तीनों स्पीसीज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हो जाती हैं आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। अफ्रीकन सवाना एलिफेंट, अब इन तीनों को देखिए तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, लोक्सोडोंटा अफ्रीकन अफ्रीकाना, ठीक है, इनका एक साइंटिफिक नेम है। ये सारे ही की पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इनका ये सबसे बड़े एलिफेंट हैं साइज में पूरे वर्ल्ड में ही देखा जाए तो अफ्रीकन सवाना एलिफेंट। इनका वेट होता है कम से कम सेवन थाउजेंड के जी इनका वेट होता है, और three point five to four metre ये इनके शोल्डर्स ये सबसे ऊंचे यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको। और इनके जो मेल एलिफेंट होते हैं वो उनकी जो नेक होती है वो वाइड एंड राउंडेड हेड होता है, वाइड बहुत ही चौड़ा और राउंडेड गोल हेड होता है कंपेयर टू फीमेल। फीमेल का कैसा होता है, नैरो पॉइंटेड हेड होता है इनका, ठीक है। और ये लॉन्ग कर्व टस्क होती है इनकी, देखो ये ठीक है, तो ये है अफ्रीकन सवाना एलिफेंट। अब अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट की बात करें जिनका, अ, साइंटिफिक है लोक्सोडोंटा साइक्लोस्टिक है, और ये आपको अफ्रीका के फॉरेस्ट में देखने को मिलेंगे, रेन फॉरेस्ट में देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये compare to African savanna elephant के कंपेयर में थोड़े छोटे होते हैं, इनका वेट भी उनके कंपेयर में कम होता है, 5000 किलोग्राम होता है। ठीक है, और इनका जो आपको शेप दिखेगा ये सिलेंडर टाइप का दिखेगा, इनके जो ईयर्स हैं वो आपको राउंडेड दिखेंगे। देखो इनके राउंडेड नहीं है, इनके राउंडेड हैं फॉरेस्ट वालों के। ठीक है, अब आते हैं ए-, एशियन एलिफेंट वाले, एलिफेंट के बात करते हैं। इनका जो साइंटिफिक नेम है एलिफोस मैक्सिमस है, और ये तीन सब कैटेगराइज में डिवाइड है। एक तो आपको देखने को मिलेंगे एलिफेंट मैक्सिमस इंडिकस, जो कि आपके इंडिया मेनलैंड पे पाए जाते हैं। फिर आपको एलिफेंट मैक्सिमस सुमात्रस दिखेंगे, जिन्हें सुमात्रन एलिफेंट कहते हैं। ये आपको सुमात्रा इंडोनेशिया में देखने को मिलेंगे, सुमात्रन आइलैंड पे। इसके बाद आपको श्रीलंका में देखने को मिलते हैं, मिलते हैं एलिफेंट मैक्सिमस, अ, मैक्सिमस जिनका नाम है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनके साइंटिफिक नाम और इनकी लोकेशन, इनके सेफ साइज क्या है। ठीक है, तो ये सबसे छोटे, अ, लैंड मैमल हैं, ठीक है, एलिफेंट की कैटेगरी में, और ये 4000 किलोग्राम इनका वेट होता है, 3, अ, मीटर समथिंग इनके शोल्डर्स होते हैं, जो अपने इंडिया में भी पाए जाते हैं। और इन्हीं की कैटेगरी में एक आ जाता है आपका बोर्नियो, जो कि सुमात्रन का पार्ट है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा इंडेंजर्ड कैटेगरी। देखो ये कैटेगरीज होती हैं, वल्नरेबल होता है, इंडेंजर्ड होता है, कोई स्पीसीज होती है, जैसे एक होता है आपका, यहाँ से अगर देखें, एक होता है लीस्ट, लीस्ट कंसर्न, फिर आता है आपका वल्नरेबल, वल्नरेबल, फिर आता है आपका इंडेंजर्ड, और फिर आता है क्रिटिकल इंडेंजर्ड, क्रिटिकल इंडेंजर्ड, इसके बाद एक्सटिंक्ट आता है, एक्सटिंक्ट। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, कोई भी जैसे आप नंबरिंग से समझ लो, जैसे 10 है, अब 10 में से किसी की अगर अभी, अ, 1, अ, बची है, 1, अ, मतलब, अ, स्पेसीज है, उसमें से 9 बची हुई है, 10 में से 9 बची हुई है, ठीक है, तो कह सकते हैं लीस्ट कंसर्न, अभी कोई इतना ज़्यादा, अ, इम्पैक्ट नहीं पड़ा उस स्पेसीज पे या फ्लोरा एंड फौना जो भी हो स्पेसीज, तो गवर्नमेंट इतना ज़्यादा वो नहीं करती। वल्नरेबल आता है, हाँ थोड़ा कंसर्न हो जाता है कि हाँ 7 स्पीसीज बची हैं आउट ऑफ 10 में से, तो कहते हैं हाँ थोड़ा गवर्नमेंट इस पे ध्यान देना स्टार्ट कर देती है कि पोचिंग मत करो इनकी, और इनका, अम, आप अवैध शिकार जो भी करते हो ये सारी चीज़ें मत करो। ठीक है, इसके बाद इंडेंजर्ड आती है, थोड़ा डेंजर उसमें आ जाती है स्पीसीज, कहते हैं 5 टू 10 आ जाए, ठीक है, अब 10 में से 5 ही बची हैं, तो गवर्नमेंट एक स्ट्रिक्ट एक्शन लेती है बहुत ज़्यादा। इसके बाद क्रिटिकल एंडेज कहते हैं कि, अ, लगभग समाप्त होने पे आ जाए, मतलब कह सकते हैं कि, अ, 3 आउट ऑफ 10 बचा हुआ है, तो कह सकते हैं ये क्रिटिकल एंड है, तो गवर्नमेंट पॉलिसी बनाती है हर तरह से, इनका कंजर्वेशन करती है। ठीक है, बहुत सारा, अ, यहाँ पे देखने को मिलता है। एक्सटिंक्ट मतलब विलुप्त हो जाए, फिर पूरी तरह से ये स्पेसीज ही विलुप्त हो जाए, तो वो एक्सटिंक्ट कंडीशन में आ जाती है। तो ये था इंडेंजर्ड, उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। तो चलिए ये था हमारा लेक्चर, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा, और यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।